हेलो दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपका डीमैट अकाउंट zerodha में है तो हमें kite एप्लीकेशन में ऑप्शन में ट्रेडिंग कैसे करना है। तो आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि ऑप्शन का कोई भी स्ट्राइक प्राइस वॉच लिस्ट में ऐड कैसे करना है और ऐड करने के बाद उसमें बाई और सेल कैसे करना है, और प्लस मैं आपको उसमें स्टॉप लॉस लगा के भी बताने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप ट्रेडिंग में मास्टर बनना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों हम यहाँ पास सबसे पहले सर्च बार में क्लिक कर लेते हैं। सर्च बार में क्लिक करने के बाद तो अब हमें निफ्टी के या फिर निफ्टी बैंक के जिस भी स्ट्राइक प्राइस में ट्रेडिंग करना है उस स्ट्राइक प्राइस को यहाँ पर हमें सर्च करके ऐड कर लेना है। जैसे कि मैं निफ्टी सत्रह छह सौ पचास के कॉल में ट्रेड करने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर निफ्टी सत्रह छह सौ पचास लिख लेता हूँ। निफ्टी सत्रह छह सौ पचास लिखने के बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें तेईस मार्च का एक्सपायरी वाला कॉल का स्ट्राइक प्राइस आया है और यहाँ पर तेईस मार्च का एक्सपायरी वाला पुट का स्ट्राइक प्राइस शो हो रहा है। और ये जो आप देख रहे हैं ये मंथली स्ट्राइक प्राइस वाला है। तो हमें यहाँ पर वीकली में करना है, तो अब यहाँ पर आपको देखना है कि आप कॉल में ट्रेड करने वाले हैं कि आप पुट में ट्रेड करने वाले हैं। आप जिसमें भी ट्रेड करने वाले हैं यहाँ पर आपको प्लस वाला आइकॉन में क्लिक कर लेना है। तो मैं सत्रह छह सौ पचास के कॉल में ट्रेड करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पास कॉल वाले प्लस में क्लिक कर लूंगा। प्लस में क्लिक करने के बाद अब हम बैक जाकर देखते हैं हमारा स्ट्राइक प्राइस यहाँ पास ऐड हो चुका है। तो दोस्तों अब इसमें हमें बाई करना है तो हमें सिंपली इसमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम बाई वाले में क्लिक कर लेते हैं। बाई वाले बटन में क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर हमें क्वांटिटी लॉट के हिसाब से सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि हम या तो पचास सेलेक्ट कर पाएंगे या तो सौ या फिर डेढ़ सौ। यहाँ पर आपको सत्तर अस्सी नब्बे वाला कोई हिसाब नहीं है। यहाँ पर आपको लॉट के हिसाब से क्वांटिटी सेलेक्ट करना होगा, जिसमें एक लॉट में यहाँ पर पचास क्वांटिटी आएंगे। उसके बाद यहाँ पर प्रोडक्ट में आप इंटरडे करना चाहते हैं, मतलब कि आज ही आज ही खरीद के आज ही बेचना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको इंटरडे सेलेक्ट कर लेना है। या फिर आप स्ट्राइक प्राइस को होल्ड करके रखना चाहते हैं पूरा एक्सपायरी तक, या फिर कल परसों जितना भी दिन हो आप होल्ड करके रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको ओवरनाइट सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप जो भी करना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, लेकिन मैं यहाँ पर इंटरडे में आपको करके दिखाता हूँ। इंटरडे में करने के बाद आप यहाँ पर हमें टाइप में market, limit, S L and S L M चार ऑप्शंस मिलता है। तो दोस्तों अगर आप कोई भी एक लिमिट प्राइस में लेना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पास करेक्ट पाँच रुपये में लेना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पास प्राइस में क्लिक करके सीधा पाँच रुपये फिल कर लूंगा। पाँच रुपये फिल करने के बाद अगर मैं यहाँ पर स्वाइप टू बाई करता हूँ तो हमारा स्ट्राइक प्राइस जब भी पाँच रुपये में आएगा तो हमारा पचास क्वांटिटी बाई हो जाएगा। और अगर मैं यहीं पास अगर मार्केट में क्लिक कर देता हूँ तो मार्केट में क्लिक करने के बाद स्वाइप टू बाई करूंगा तो मार्केट का जो भी प्राइस होगा उसमें हमारा निफ्टी का सत्रह छह सौ पचास का कॉल बाई हो जाएगा। तो दोस्तों आप लिमिट में लेना चाहते हैं या मार्केट में, वो आपके ऊपर है, लेकिन मैं आपको अभी इमीडिएट करके दिखाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पास मार्केट में बाई कर लेता हूँ। तो हम यहाँ पास क्वांटिटी इंट्राडे और टाइप में मार्केट, और यहाँ पर अगर मैं मोर में क्लिक करूँ तो आपको वैलिडिटी डे ही रहने देना है। उसके बाद स्वाइप टू बाई कर देना है। स्वाइप टू बाई करने के बाद यहाँ पर हमारा सत्रह छह सौ पचास का कॉल बाई हो चुका है। तो हम यहाँ पर ऑर्डर में चले जाते हैं। ऑर्डर में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जीक्यूटेड में हमारा ऑर्डर कंप्लीट हो चुका है, जो कि यहाँ पर हमारा एवरेज प्राइस देख सकते हैं पाँच रुपये में हमारा पचास क्वांटिटी बाई हो चुका है। और यहाँ पर मैं आपको पोर्टफोलियो में जाकर दिखाता हूँ। पोर्टफोलियो में जाने के बाद हम पोजीशन में चले जाते हैं। पोजीशन में जाने के बाद आप देख सकते हैं कि आपको कितना लॉस और प्रॉफिट हो रहा है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें माइनस पाँच रुपये का, अब माइनस सात रुपये का लॉस हो रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप पोर्टफोलियो में जाएंगे तो आपको प्रॉफिट और लॉस शो होगा। अब आपको इसमें एसएल कैसे लगाना है, तो एसएल लगाने के लिए यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो में ही जो पोजीशन है उसमें एक बार क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें एग्जिट वाले बटन में क्लिक कर लेना है। एग्जिट वाले बटन में क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर हमें क्वांटिटी और प्रोडक्ट टाइप में कोई भी चेंजेस नहीं करना है, जो कि पहले हमने लिए थे उसी के हिसाब से वो पहले से सेलेक्ट रहता है। उसके बाद यहाँ पर आप टाइप में आ जाते हैं। टाइप में अब हमें एसएल लगाना है तो हम यहाँ पर एसएल में क्लिक कर लेते हैं। एसएल में क्लिक करते ही यहाँ पर अब आपको दो प्राइस देखने को मिलते हैं। पहला है नॉर्मल प्राइस लिखा हुआ और दूसरा है ट्रिगर प्राइस लिखा हुआ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा मार्केट का प्राइस चल रहा है अभी पाँच रुपए के आसपास। अब मैं चाहता हूं कि जब भी इसका प्राइस तीन रुपये आए तो हमारा ऑप्शन सेल हो जाएगा। जितना क्वांटिटी हमने खरीदा था वो पूरा का पूरा क्वांटिटी सेल हो जाएगा। तो हम यहाँ पर प्राइस में तीन रुपये लिख लेते हैं। प्राइस में तीन रुपये लिखने के बाद अब ट्रिगर प्राइस में हमें तीन रुपये से थोड़ा बड़ा अमाउंट लिखना होगा। दोस्तों मैंने पिछले कई वीडियो में बताया है कि आपको स्टॉप लॉस लगाते टाइम ट्रिगर प्राइस को प्राइस से थोड़ा बड़ा लिखना होता है। तो हम यहाँ पर ट्रिगर प्राइस में तीन रुपया दस पैसा लिख लेते हैं। आप पाँच पैसा कभी बड़ा लिखेंगे तब भी चलेगा, या फिर दस पैसा कभी बड़ा लिख सकते हैं, या फिर आप चाहें तो सीधा सीधा चार रुपया भी लिख सकते हैं, वो आपके ऊपर है। लेकिन एक बात याद रखना, प्राइस और ट्रिगर प्राइस के बीच में कोई भी प्राइस में आपका ऑप्शन सेल हो सकता है। इसलिए हम तय ये करते हैं कि दोनों के बीच बहुत ही मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने ओनली दस पैसा का ही डिस्टेंस रखा है दोनों के बीच में, लेकिन ट्रिगर प्राइस हमेशा बड़ा होना चाहिए। तो इस प्रकार से आप प्राइस और ट्रिगर प्राइस लिखकर स्वाइप टू सेल में क्लिक कर देना है। स्वाइप टू सेल में स्वाइप करने के बाद अब मैं आपको ऑर्डर में लेकर चलता हूं। ऑर्डर में जाने के बाद यहाँ पर हम ओपन ऑर्डर में जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि आपका तीन रुपये में स्टॉप लॉस लग चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप पूरे पचास क्वांटिटी के लिए स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, मतलब कि आपने जितने भी क्वांटिटी खरीदे हैं उसके लिए स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। और अगर आप स्टॉप लॉस को मॉडिफाइड करना चाहते हैं तो सिंपली इसी स्टॉप लॉस में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबको मॉडिफाई में क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप प्राइस को मॉडिफाइड करके फिर से मॉडिफाइड स्वाइप कर सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका स्टॉप लॉस मॉडिफाई हो चुका है। और अगर आप कैंसिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है, कैंसिल कर लेना है। कैंसिल में यस अगर करेंगे तो आपका स्टॉप लॉस कैंसिल हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप स्टॉप लॉस को कैंसिल भी कर सकते हैं।
उसके बाद अब मैं आपको बताता हूं कि आपने जो ऑप्शन खरीदे हैं उसको सेल कैसे करना है। तो यहाँ पर आपको पोर्टफोलियो में चले जाना है। उसके बाद हमारा जो भी पोजीशन अभी चल रहा है उसमें हमें सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम एग्जिट बटन में क्लिक कर लेते हैं। एग्जिट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें क्वांटिटी और प्रोडक्ट टाइप में चेंजेस नहीं करना है, हमें सिर्फ चेंजेस करना है टाइप में। अगर आप इमीडिएट चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको मार्केट में क्लिक करके स्वाइप टू सेल कर देना है। और अगर आप कोई लिमिटेड प्राइस में सेल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको लिमिट में क्लिक करके यहाँ पर आपको वो प्राइस डालकर स्वाइप टू सेल करना होगा। तो दोस्तों मैं इमीडिएट सेल करना चाहता हूँ तो अभी मैं मार्केट में सेलेक्ट रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस नहीं करना है, सीधा स्वाइप टू सेल कर देना है। स्वाइप टू सेल करने के बाद अब आप देख सकते हैं कि हमने जो 50 क्वांटिटी खरीद के रखे थे वो सेल हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मुझे ढाई रुपये का लॉस दिखा रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप ऑप्शन में बाई करके स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, उसके बाद उसको सेल भी कर सकते हैं। तो इतने सिंपल है zerodha के kite एप्लीकेशन में ऑप्शन में ट्रेडिंग करना। और अगर आपको kite एप्लीकेशन में और भी कुछ दिक्कत है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वो सारे वीडियो देख सकते हैं जो मैंने kite एप्लीकेशन से रिलेटेड बनाए हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। THANK YOU.